नमस्कार दोस्तों, 16 फरवरी का दिन, सुबह अर्ली मॉर्निंग, समय आपको बताने की ज़रूरत नहीं, नहीं तो कुछ लोग कमेंट्स लिखते हैं कि सर वीडियो डलती इतने बजे, बनती इतने बजे, अब बोलते कुछ और हो, तो इन सब चीज़ों को छोड़ के कुछ और बातों पे ध्यान दीजिएगा। आज मैं आपको बताता हूँ सेक्टर वाइज जजमेंट। सबसे पहला सेक्टर हमारे पास आता है एरोस्पेस एंड डिफेंस का। एरोस्पेस एंड डिफेंस का सेक्टर इतना बढ़िया सेक्टर है कि आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ कि इसके अंदर पहले तो 4-5 कंपनी आती थी। जब आप स्क्रीनर की वेबसाइट के ऊपर देखेंगे तो इसके अंदर 3 या 4 कंपनी होती थी या मैक्सिमम 6 कंपनी। अब मैं देख रहा हूँ इसके अंदर 22 कंपनियाँ आ गई हैं। कंपनियों के सॉलिड कंपनियों के नाम आपको बता देता हूँ। हिंद एरोनॉटिक्स, हेल जिसका नाम है, साल के अंदर 3 या 4 बार ये डिविडेंड देती है, इंटरिम देती है, क्वार्टरली देती है, हाफ ईयरली देती है, उसके बाद में स्पेशल और फाइनल डिविडेंड तक भी दे देती है। भारत इलेक्ट्रॉन हो गई, solar industry, Bharat dynamics, Kochi shipyard, BEML, ये कंपनी पहले इस वाले सेक्टर के अंदर नहीं आती थी एरोस्पेस एंड डिफेंस में। लेकिन जब काफ़ी सारी कंपनियों ने हमारे देश के लिए हथियार से रिलेटेड या सॉफ्टवेयर से रिलेटेड या और भी डिफेंस रिलेटेड चीज़ें बनानी शुरू करी, तो इस वाले सेक्टर के अंदर अब कंपनियों की संख्या हो गई है 22। दोस्तों अभी तो हमारा देश डेवलपिंग कंट्री में भी ढंग से नहीं आता, डेवलप तो हुआ ही नहीं है। आप ये सोचिए कि कुछ कंट्रियों की तो जो इकनॉमी है वो हथियारों के ऊपर ही चल रही है, और हमारे पास तो अभी ऐसा कोई एक्सपोर्ट के ऑर्डर भी नहीं है। अभी तो हम ज़्यादातर इंपोर्ट ही करते हैं। जिस दिन ये कंपनियों को, मतलब ये जो मैं आपको लिस्ट बता रहा हूँ एरोस्पेस एंड डिफेंस सेक्टर की जो कंपनी है, जिस दिन इनको ऑर्डर मिलेंगे और ये लोग एक्सपोर्ट करना शुरू करेंगे अपनी टेक्नोलॉजी का, जो भी ये चीज़ें बना रही हैं, अभी मैंने आपको एक्सप्लेन करके नहीं बताया कि कौन क्या बना रहा है, वो तो आप खुद रीड करके पढ़ लेंगे इसके बारे में। तो सोचिए इस सेक्टर को कितना बूम मिलेगा। यानी कि अगर आपके पास में कोई ऐसा स्टॉक आता है जो एरोस्पेस एंड डिफेंस का शेयर होता है तो आप उसको बाय करके रख सकते हैं। मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स को ये पता नहीं होता, क्योंकि मैं अपनी स्टडी के अंदर 1-to-1 जो क्लासेस देता हूँ लाइव वाली, उसमें 1-to-1 एक एक सेक्टर की डिटेल बताता हूँ। उसमें से हम स्टॉक चुनते हैं और उसके बाद में उस स्टॉक के डिस्कशन करके उसको अपनी वॉच लिस्ट में लगाते हैं। मैं आपको अपने प्ले करने का या मेरे स्टूडेंट्स जो है उनके प्ले करने का तरीका बता देता हूँ। हम लोग जैसे सेक्टर होंगे हमारे पास, कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ नाना करते 50 के करीब सेक्टर होंगे। हम रोज रोज 2 या 3 या 4 सेक्टर के बारे में स्टडी करते हैं, उसमें से अच्छे अच्छे शेयर निकालते हैं और अगर वो सेक्टर सही होते हैं तो हम उनका शेयर लेते हैं। अगर उनके सेक्टर सही नहीं होते और सेक्टर का आगे कोई फ्यूचर नहीं नज़र आ रहा होता तो हम उसके अंदर जितना मर्जी अच्छा शेयर हो हम उसके अंदर हाथ नहीं डालते। अभी आपको 2-3 सेक्टर और बताऊंगा, उससे आपको पता चल जाएगा।
एक सेक्टर है एग्रो केमिकल्स। एग्रो केमिकल्स का सेक्टर भी मेरे को काफ़ी पसंद है। इसके अंदर बता देता हूँ, स्क्रीनर के हिसाब से 27 रिजल्ट आ रहे हैं। इसमें सबसे ऊपर PI industry आ रहा है, Bayer crop, Sumitomo chemicals, Dhanuka agritech, Rallis India, Bharat Rasayan, ये टॉप के Shares हैं। एग्रो केमिकल्स का सेक्टर इसलिए अच्छा सेक्टर है क्योंकि इस एग्रो केमिकल्स से रिलेटेड जो कंपनी है उनकी ज़रूरत आजकल हर जगह पड़ती है। कुछ केमिकल्स का काम कर रही हैं, कुछ एग्रो में यूज़ होने वाले केमिकल्स का काम कर रही है, तो ये सब चलता रहता है। तीसरा सेक्टर है एयर ट्रांसपोर्ट एंड सर्विस। इस सेक्टर के लिए मेन मैंने आपको ये सेक्टर वाइज पढ़ाना शुरू किया है। एयर ट्रांसपोर्ट सर्विस का जो सेक्टर है इसके अंदर एक कमी है। इस सेक्टर के अंदर जितने भी शेयर हैं उनमें से ज़्यादातर शेयरों के ऊपर कभी भी गाज गिर जाती है क्रूड ऑयल की। आप सर्च मार के देखिएगा, दुनिया के अंदर इक्का दुक्का एयरलाइंस ही ऐसी होंगी जो प्रॉफिट के अंदर होंगी, बहुत रेयर चांस में। अपने देश की बात नहीं कर रहा मैं, वर्ल्ड लेवल की बात कर रहा हूँ। और अगर अभी मैं स्पाइस जेट की बात कर रहा हूँ तो कुछ लोग स्पाइस जेट के बारे में मेरी राय मांग रहे थे, तो मैंने आपको एविएशन, ये जो एयर ट्रांसपोर्ट का सेक्टर है इसके बारे में बताना चाहा। इंटरग्लोब एविएशन का सेक्टर, जिसे आप इंडिगो एयरलाइंस भी कहते हैं शायद, 3000 रुपये का शेयर है। अगर हम इसके ऊपर ना भी जाएं, इसके ऊपर इसको छोड़ दें, तो चलो एक काम करता हूँ, मैं आपको इसको भी एक्सप्लेन करके बता देता हूँ और स्पाइस जेट को भी एक्सप्लेन करके बता देता हूँ। इंटरग्लोब एविएशन goindigo.in के नाम से इनकी वेबसाइट है। कंपनी की बुक वैल्यू माइनस के अंदर है। कंपनी की बुक वैल्यू माइनस के अंदर है। जब कंपनी की बुक वैल्यू माइनस के अंदर होती है तो ये कंफर्म होता है कि कंपनी के शेयर के अंदर जब हम उसकी बैलेंस शीट और फंडामेंटल्स चेक करेंगे तो सब का सब माइनस में आएगा। उसके बावजूद भी सिर्फ और सिर्फ ऑपरेटर बेस की वजह से स्टॉक 3000 रुपये जाके खड़ा हुआ है। अगर आप फंडामेंटल्स मुझे गलत बताएंगे, कंपनी पिटी हुई बताएंगे, उसके बावजूद भी शेयर 3000 रुपये का होगा, तो दोस्तों कैसे ले लोगे आप? मुझे ये नहीं समझ में आता, जब आपका मन ही नहीं ठुकरा किसी शेयर पे लेने का तो कैसे लोगे। अब मैं इसको आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ कि इस सेक्टर के अंदर अगर ये स्टॉक 3000 का है तो बेकार कैसे है। मतलब मैं तो नहीं लूँगा, बाकी मैं आपकी राय नहीं जानना चाहता, क्योंकि कुछ लोग ले भी लेते हैं, कुछ को पता ही नहीं होता कि क्यों लेना है, कुछ को ये भी नहीं पता कि इन्वेस्टमेंट क्यों करनी है। कंपनी की बुक वैल्यू माइनस के अंदर है, पी रेशो कंपनी की 16 है। हमें 20 से 25 स्टेबल चाहिए होती है, उससे नीचे अंडर वैल्यूड, 30 से ऊपर ओवर वैल्यूड। तो अभी तक तो लग रहा है कि कंपनी अंडर वैल्यूड है, लेकिन बुक वैल्यू माइनस के अंदर है, फेस वैल्यू 10 है, डिविडेंड कंपनी देती नहीं है, और वॉल्यूम कल हुआ था कंपनी इस वाले स्टॉक के अंदर 5.5 लाख का। अब मैं देखता हूँ कि इसने रिजल्ट कैसे दिए। रिजल्ट अगर मैं दिसंबर के बात करूँ तो इसने 188 करोड़ के प्रॉफिट थे और उसके अगेंस्ट में 3000 करोड़ के प्रॉफिट दिए हैं।
जून 2023, अच्छा देखो ये कंपनी के अगर मैं पुराने प्रीवियस रिजल्ट की बात करूं तो 2000 सितंबर 22 तक कंपनी लॉस में थी, और लॉस भी छोटा मोटा नहीं, कई हज़ार करोड़ का लॉस, 1000 करोड़, 1500 करोड़ ऐसे। मार्च 2023 में कंपनी प्लस में आई 900 करोड़ के साथ, जून के अंदर 3000 करोड़ के प्रॉफिट, फिर 3000 करोड़ से एकदम आ गए 188 करोड़ के प्रॉफिट। ये चीज़ें समझ नहीं आती। एक क्वार्टर के अंदर तो कंपनी को 3000 करोड़ का प्रॉफिट आया और एक क्वार्टर के अंदर सीधा 188 करोड़, मतलब 3000 से सीधा 188 करोड़, कितने गुना कम हो गया। और अब दोबारा 3000 करोड़ के प्रॉफिट आ गए। ईयरली बात करूं तो कंपनी 2012 से लेके 17, 18, 19 तक तो प्लस में थी, 2012 से लेके 19 तक तो प्रॉफिट के रिजल्ट दे रही थी, लेकिन 20, 21, 22, 23 में जाके कंपनी लॉस मेकिंग हो गई और अब 2024 में चांस लग रहे हैं प्रॉफिट में आने के, लेकिन फिर भी ओवर वैल्यूड स्टॉक हमें नहीं लेना। अब मैं बताता हूँ कंपनी के पास में इक्विटी कैपिटल कितनी है। इक्विटी कैपिटल है कंपनी के पास 386 करोड़ की, रिजर्व कंपनी के माइनस के अंदर है 3378 माइनस। कंपनी के ऊपर 50,000 करोड़ की डेप्ट है, 50,000 करोड़ की उधारी है, और उसके अगेंस्ट में कंपनी के पास पड़ा क्या है वो बता देता हूँ। फिक्स असेट्स और इन्वेस्टमेंट की तरफ मैं ध्यान देता हूँ। 31,000 32,000 करोड़ के फिक्स असेट्स हैं, यानी कि फिक्स हुई असेट्स जिसे आप प्रॉपर्टी भी कह सकते हैं, और 14,000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट है। अगर मैं 32,000 करोड़ और 14,000 करोड़ को या 15,000 करोड़ को जोड़ता हूँ तो ये बनते हैं 47,000 करोड़, और उधारी है कंपनी पे 49,000 करोड़ की। तो दोस्तों अभी फंडामेंटली की बात करेंगे, जो चीज़ हम देखते हैं, मेरा तो मन ठुकता नहीं कि इतना डेप्ट देखने के बावजूद भी मैं इस कंपनी को बाय कर लूँ। और ये प्राइस तो मुझे बिल्कुल नहीं समझ में आया। ऑपरेटिंग एक्टिविटी प्लस में कंपनी की ज़बरदस्त, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग माइनस के अंदर है। डेप्टर डेज इसमें होते नहीं है क्योंकि बस पैसे दिए, टिकट के पैसे आ जाते हैं, टिकट लागू हो जाती है उसी समय। और प्रमोटर होल्डिंग 43% है। लेकिन एक चीज़ समझ नहीं आ रही, 74% प्रमोटर थे कंपनी के अंदर जून के अंदर, उसके बाद में जून 2022 की बात कर रहा हूँ, 23 जून के अंदर 67% रह गए और अब दिसंबर के अंदर रह गए 63%। प्रमोटर ने 11% अपनी हिस्सेदारी घटा ली है और FIs जो है वो 18.70% है। हाँ, DIs ने अपनी 11% हिस्सेदारी बढ़ा ली है। अब ये कंपनी जो स्टेबल है, इन रेटों पे टिकी हुई है, वो बता दूं किस वजह से टिकी है। इसके पास FIs हैं, इसके पास DIs हैं, इसके पास अपने प्रमोटर हैं, पब्लिक इसके अंदर मात्र 3.5% है। बस इसी पॉजिटिविटी की वजह से टिकी हुई है। अदरवाइज कंपनी के अंदर मुझे डेप्ट वाइज देख के, फंडामेंटल देख के ऐसा कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। यानी कि हम कोई रिश्ता देखने के लिए गए हैं और लड़के के पास में अपनी प्रॉपर्टी भी नहीं है, कमाता भी कुछ खास नहीं है, कभी कमाता है कभी नहीं कमाता, लेकिन घर भी अपना नहीं है। हाँ, लड़का गुणवान है, गुणवान in the sense IndiGo airlines का नाम है, तो लड़का गुणवान है। तो दोस्तों कई बड़ी जो गुणवान होता है ना, उसके अंदर बाकी काबिलियत भी देखनी ज़रूरी होती है, खाली गुणवत्ता से काम नहीं चलेगा। अब इसके अगेंस्ट में मैं लेके आता हूँ आपके लिए दूसरी कंपनी स्पाइस जेट। वैसे ये सेक्टर ही बेकार है, अगर आपको एविएशन सेक्टर से जुड़ा कोई भी शेयर आए तो लेने की जरूरत नहीं है, ये मेरी अपनी राय है। अब आ गया दूसरा शेयर स्पाइस जेट, 63 रुपीज़ का ये शेयर है। लोग आजकल इसको लेने की बातें कर रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं, जब मैं सन 2000 में स्टार्ट हुआ था मार्केट के अंदर काम करना, जब निक्कर टी शर्ट पहन के छोटी सी उम्र थी और समझ थी नहीं, मार्केट के अंदर आना शुरू हुआ, लोगों ने मिसगाइड करना शुरू किया, बस इसी जुनून की वजह से पढ़ाना शुरू किया कि काश मुझे भी किसी ने ऐसे ही एक्सप्लेन करके अच्छे तरीके से समझाया होता जो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब आप देखिए बुक वैल्यू इस कंपनी की 82 माइनस के अंदर है। जैसे ही बुक वैल्यू माइनस में होगी सब कुछ माइनस में छिड़ जाएगा, क्या ROCE, क्या EPS, सब कुछ। स्पाइस जेट का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा। अब हम आते हैं इसके कंपनी के फंडामेंटल्स के ऊपर। कंपनी के फंडामेंटल्स अगर चेक करूं तो 2020 सितंबर से लेके आज तक कंपनी प्रॉफिट में नहीं आ पाई है, और इस बार तो कंपनी ने गदर ही मचा दिया। पिछले क्वार्टर के अंदर रिजल्ट प्लस में थे और इस बारी सितंबर, अभी दिसंबर के आए नहीं है, सितंबर के अंदर कंपनी को 450 करोड़ का नुकसान। अब मैं बात करता हूँ ईयरली। ईयरली की बात करूँ तो 2017 में प्लस में थी, 18 में प्लस में थी, 19, 20, 21, 22, 23 बढ़ते ही जा रहे हैं लॉस, और वो भी 1500 करोड़ के लॉस थे 2023 के अंदर। अब देखते हैं अगली बारी क्या होता है क्या नहीं होता। बैलेंस शीट के अंदर अगर जाऊं तो कंपनी के पास में कंपनी की इक्विटी कैपिटल है 684 रुपीज़ की, रिजर्व कंपनी के माइनस में है, उधारी कंपनी के ऊपर 67,000 करोड़ की है, और कंपनी की फिक्स असेट्स और इन अदर इन्वेस्टमेंट को जोड़ लूँ, वैसे अदर इन्वेस्टमेंट मैं जोड़ता नहीं हूँ, इन्वेस्टमेंट जीरो है कंपनी के, फिक्स असेट उसके पास में 3,000 करोड़ की है, और कंपनी के पास उधारी जो है वो 6,700 करोड़ यानी कि 6700 करोड़ की। अगर ये घटा लूँ तो कंपनी के पास में 3,000 करोड़ डिप तक है। यानी कि आप ये सोचिए <clears throat> कि किसी भी एंगल से ये कंपनी हमारे वाले प्लेटफॉर्म पे सेट नहीं बैठती है। ऑपरेटिंग एक्टिविटी कंपनी की प्लस में है, इन्वेस्टिंग प्लस में दिखा रहा है और फाइनेंसिंग माइनस में, यानी कि इन ऑपरेशन से पैसे कमाती है और इन्वेस्टमेंट से कमाती है, फाइनेंस से नहीं कमाती है। डेप्टर डेज कंपनी के 7 है, एविएशन सेक्टर के अंदर डेप्टर डेज नहीं होते हैं, 5, 7, 8 ही होते हैं। प्रमोटर होल्डिंग 51 है। लेकिन आपको एक चीज़ का इंडिकेशन देना चाहूँगा, उससे आप समझ जाओगे कि why we are going to buy this company. और अगर हम ऐसा कर रहे हैं तो we are फूल, हम बेवकूफ़ हैं। सट्टेबाजी में शेयर का चलना और टिके रहना that is different.
आपको बताता हूँ, सितंबर 2022 में कंपनी के प्रमोटर थे 59% और अब घट के रह गए हैं 51% 1.5 साल के अंदर। लेकिन पब्लिक बेचारी जो है वो 39% से 48% हो गई है। यानी कि कंपनी के जो मालिक हैं वो माल बेचते जा रहे हैं और पब्लिक जो है वो खरीदती जा रही है। तो आपको पता ही है कि फिर तो पब्लिक बेचारी तो पागल है ही है, क्योंकि पब्लिक को तो लॉस ही होता है इस मार्केट के बारे में सुन के। वो लॉस इसी वजह से होता है। अगर कोई ऐसा व्यक्ति हो जो पब्लिक को सही गाइड करे, जो ये ठेका मैं उठाने की सोच रहा हूँ और कर भी रहा हूँ इस चीज़ को, अभी हमें सोशल मीडिया से जुड़े हुए सिर्फ 2-3 महीने हुए हैं, रिजल्ट आप लोगों के हाथ में है किस तरीके से मैं आपको गाइडेंस दे रहा हूँ और आगे भी देता रहूँगा। अभी तो ये शुरुआत है। अगर पब्लिक को कोई ये बताए <clears throat> कि एविएशन का सेक्टर बेकार सेक्टर है, इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है, इन कंपनियों के फंडामेंटल छिड़े हुए हैं, why you are taking, why you are buying, आप इस शेयर के अंदर क्यों ट्रेस हो रहे हैं। स्पाइस जेट इतने साल पहले भी वही था, इतने साल बाद भी वही है, तो हमारे पास तो और बड़ी सारी चॉइस है लेने के लिए। 63 रुपीज़ के अंदर आप प्राइस की बात कीजिए ना, 63 रुपीज़ का, तो क्यों आप स्पाइस जेट के अंदर जा रहे हैं अगर उसके फंडामेंटल इतने छिड़े हुए हैं। और अगर सट्टेबाजी के अंदर कोई शेयर बढ़ भी जाता था तो you are not a perfect और गुड इन्वेस्टर। आप तो फिर सट्टेबाजी के अंदर ले रहे हैं कि चल भाई ये ले रहा तो मैं चल जाता हूँ, और वो ट्रेलर आप देख चुके हैं। अभी जब सरकारी शेयरों की ऊपर से नीचे की पिटाई हुई तो 30-30% की गिरावट आ गई और उसी में सबका ढीला हो गया कॉन्फिडेंस कि अरे यार क्या करना है इन्वेस्टमेंट को लेके। तो ऐसा कुछ नहीं है, अगर वो कंपनी स्ट्रांग है तो 1-2 साल बाद आपको तरक्की देंगी। पर स्पाइस जेट का आप कुछ मत करिएगा, सिर्फ 10 साल का ग्राफ उठा के देख लीजिएगा। एक सेकेंड तब बता ही देता हूँ आपको। कंपनी आज से 2005 में 86 रुपये थी, नीचे आया 2009 में 14 रुपये जब क्रैश आया, फिर 84 हुआ, फिर क्रैश आया 2014-15 के आसपास, फिर ये 14 रुपये आ गया, फिर ऊपर बढ़ा 145 रुपये तक, फिर नीचे आया 80 रुपये तक, फिर ऊपर गया 129, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया। तो ये कंपनी के अंदर लगा ही रहता है 29 रुपये से। अब ये सट्टेबाजी के अंदर बढ़ जाए तो एक अलग बात है, पर ऐसा कुछ नहीं होने वाला कि कल से स्पाइस जेट की टिकट की बुकिंग ज़्यादा होने वाली है। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इन सब चीज़ों का। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो को दोस्तों। इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है। जब आप शेयर करते हैं तो आपके जैसे भाइयों तक भी ये वीडियो पहुंचती है। अभी मेरी आवाज़ स्टार्ट हुई है, अभी अब मैंने लोगों को एक्सप्लेन करना बताना शुरू किया है और कोर्स हमारा जल्दी ही आ जाएगा। अब सब सारा कुछ ठीक है, अब हम दिन की वेट कर रहे हैं कि किस दिन उसको लॉन्च करें। हमारी तरफ से सब ओके है। जो आपको रिकॉर्डेड कोर्स की आपको इतने दिन से वेटिंग थी, जिसमें मैं इस पे भी इससे भी अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन करूंगा और पढ़ाऊंगा। ऐसा नहीं है कि सुबह पढ़ाना बंद कर दूंगा, सुबह की जगह शाम को आ जाऊंगा, थोड़े अच्छे से इंटरेक्टिव बोर्ड के थ्रू आपको वीडियो देनी शुरू करूंगा, एक्सप्लेन करके। क्वेश्चन भी आप लोग पूछ पाया करेंगे, उसके बारे में भी आपको बताया करूंगा। तो ऐसा नहीं है कि सोशल मीडिया से हट जाऊंगा, सोशल मीडिया तो मेरा परिवार है। आप लोग जो लोग बिल्कुल भी कुछ नहीं पे करना पे कर सकते उनको तो एटलीस्ट पढ़ाने की कोशिश करूंगा। और इसी से ही तो आप लोग मिले हो, तो इसको तो रखना ही पड़ेगा। इसको ये छूट जाएगा तो फिर आप लोग, आप जैसे जो और भाई जुड़ना चाहते हैं या और परिवार जुड़ना चाहते हैं, उनको कौन गाइड करेगा। तो कोर्स is different, ये डिफरेंट प्लेटफॉर्म है। और वैसे तो मैं आपकी सेवा में हमेशा हाजिर हूँ। इस वाले सेक्टर से दूर रहिएगा। स्पाइस जेट अगर लेने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सा एक बारी फंडामेंटल पे ध्यान दे दीजिएगा। इंटर ग्लोब एविएशन इंडिगो का शेयर भी 3000 रुपये में बहुत महंगा है। किसी को भी मेरे नाम पे कॉल पुटो की Advisory के नाम पे, पैसे डबल करने के नाम पे मत दीजिएगा पैसे। टेलीग्राम के ऊपर मेरा जो हैंडल है वो Mehta is back official है, उसमें 1 2 3 4 5 6 स्पेस @ कुछ नहीं है। Mehta is back official अगर लिखा हुआ आ रहा है तो ओके, अदरवाइज बिल्कुल के सारे के सारे फेक हैं। आपसे सिर्फ और सिर्फ पैसे ऐंठने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मैं खुद ही नहीं पहचान पाता कि मेरे नाम के इतने सारे चैनल बन गए। वैसे हमने कंप्लेंट कर करके काफ़ी चैनल बंद करवा दिए और अभी लेटेस्ट में हमारे 86,000 उसके अंदर सब्सक्राइबर है। तो सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर अब हमारे ही हैं टेलीग्राम के अंदर। आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं इंस्टेंट रिपोर्टिंग के लिए। जो ये लोग कहते थे ना कि सर आप रील डालते हैं वो हमें मिलती नहीं है, तो इंस्टेंट कुछ टेलीग्राम पे बताइएगा, तो टेलीग्राम उन्हीं चक्करों के अंदर बनाना पड़ा, अदरवाइज मुझे कोई नीड नहीं थी टेलीग्राम की, मुझे यूज़ भी करना नहीं आता। तो इसका आप इस्तेमाल कीजिएगा टेलीग्राम का। अगर आप इंस्टेंट जो वीडियो होती है मेरी कुछ शेयर के बारे में बताता हूँ कि ये मुझे अच्छा लग रहा है स्विंग ट्रेड के लिए, तो वो लेने के लिए। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। लाइक कमेंट्स सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जो पहली बार आए हैं वो इस तरीके की नॉलेज के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ ऐसा कुछ टेक्निकल नहीं है इस चैनल में कि वो चार्ट कोट पैंट पहन के एक बाबूजी आए और आपको टेक्निकल लैंग्वेज का आपके सर पे मार मार के आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। बट वैसे बहुत कुछ मिलेगा आपको लाइफ के अंदर इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड। जुआ खेलने वाले थोड़े से इस वाले चैनल से दूर रहे। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।